टमाटर हो गए हैं बहुत ज़्यादा महंगे, ऐसे में सब्जी कैसे बनाएं? तो टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपके साथ बिना टमाटर की ऐसी लाजवाब सब्जी शेयर कर रही हूँ जो आज तक आपने कभी नहीं खाई होगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, यहाँ तक कि ये नॉनवेज को भी फेल कर देगी। प्योर वेजिटेरियन रेसिपी है, मज़ा आ जाएगा खा के, उंगलियां चाटते रह जाएंगे और स्वाद तो भुला ही नहीं पाएंगे। आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu Recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है एक कप बेसन, मोटा पतला कोई सा भी बेसन हो चलेगा। हाफ टी स्पून इसमें हल्दी डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च डालेंगे, साथ ही डालेंगे हाफ टी स्पून गरम मसाला और डालेंगे इसके अंदर नमक। नमक हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, ध्यान रखिएगा। हमें ग्रेवी में भी नमक का यूज़ करना है तो उसी हिसाब से आपको नमक यूज़ करना है। यहाँ पे थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, इससे बहुत ही लाजवाब टेस्ट आने वाला है इस सब्जी में। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ बेकिंग पाउडर, आप चाहे तो सोडा भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर डाला है, सोडा डाल रहे हैं तो एक चौथाई चम्मच आपको सोडा डालना है। अब इसके अंदर चार चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ, रिफाइंड ऑयल का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। अच्छे से मिक्स करेंगे और हल्का हल्का पानी इसमें हम डालेंगे और डाल के हमें यहाँ पे इसका डो लगाना है। ध्यान रखिएगा एकदम से ज़्यादा पानी मत डालिएगा, गीला हो जाएगा। हल्का हल्का पानी डालना है और इसे इकट्ठा कर लेना है। थोड़ा सा चिपचिपा डो तैयार होता है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम इसमें हल्का सा तेल इस तरह से लगाएंगे और इसे गूंद लेंगे, बिल्कुल भी चिपचिपाहट नहीं रहेगी और बहुत ही अच्छा डो हमारा तैयार हो जाता है। ये देखिए, जैसे हल्का सा हाथ में तेल लगाएंगे ना, इससे गूंदिए, बहुत ही अच्छा सॉफ्ट डो हमें तैयार करना है। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो डो है वो लग के तैयार हो चुका है। अब क्या करना है, इस तरह का मैंने एक स्पैचुला ले लिया लकड़ी वाला, आप चाहे तो पेन पेंसिल कुछ भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये लकड़ी वाला स्पैचुला लिया है, इससे मैं इसे शेप देने वाली हूँ। दो पार्ट्स में मैंने डो को डिवाइड कर लिया है और इस तरह से इसके ऊपर लपेट रही हूँ। आप इसे कैसे भी बना सकते हैं। मैं इसे मछली की जो शेप होती है वैसे दे रही हूँ ताकि किसी को भी हम ये सर्व करें तो उसे लगे कि शायद फ़िश करी है, बट ये प्योर वेज है, इसमें कोई फ़िश का इस्तेमाल नहीं होगा। तो बस इस तरह से मैंने छेद दे दिया। इसे थोड़ी सी शेप में ऐसे देने वाली हूँ जैसे कि लगे कि फ़िश के पीस। मैं इस तरह से कई बार बनाती हूँ और ऐसा मैंने बहुत लोगों के साथ किया है, प्रैंक भी किया है इससे। कई लोग जो प्योर वेजिटेरियन होते हैं वो सोचते हैं शायद ये फ़िश करी है और डर जाते हैं देख के। तो ये बिल्कुल भी फ़िश करी नहीं है, प्योर वेजिटेरियन रेसिपी है, तो ये प्रैंक के काम भी बहुत अच्छे से आती है। तो यहाँ पे मैंने दूसरा वाला जो डो था उसे भी इस तरह से लपेट लिया है। इसे इस तरह से शेप दे देंगे ताकि बीच में से एक होल हो और ये राउंड शेप ले ले। बस इस तरह से लपेट के इसे अच्छे से गोल कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मेरे दोनों पीसेस तैयार हैं और बिल्कुल ऐसा शेप दीजिएगा जिससे कि देखने में बिल्कुल आपको फ़िश के पीसेस लगे। तो यहाँ पे दोनों रोल हमारे तैयार हो गए हैं। इन्हें हमें बॉईल करना है, सबसे पहले पकाना है। तो ऑलरेडी मैंने दो गिलास पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। अब उबलते हुए पानी में हमें इसको डाल देना है और 10 मिनट के लिए पकने देते हैं। तब तक यहाँ पे मसाला तैयार कर लेते हैं। उसके लिए मिक्सी के जार में मैंने 15-20 लहसुन की कलियाँ डाली हैं, एक चम्मच जीरा इसके अंदर डालेंगे, साथ ही इसके अंदर हाफ टी स्पून हल्दी ऐड करेंगे, एक चम्मच भर के मैं यहाँ पे देगी मिर्च का इस्तेमाल कर रही हूँ जिससे बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा। हाफ टी स्पून लाल मिर्च डाल रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी हमने देगी मिर्च का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पे हाफ टी स्पून मैं गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। एक टेबल स्पून के करीब मैं इसमें सरसों के दाने ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पे काली वाली सरसों ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो पीली भी कर सकते हैं। अब इसके अंदर मैं नमक ऐड कर रही हूँ। ऑलरेडी हमने डो में भी नमक डाला था, इसलिए ध्यान से नमक ऐड करिएगा। साथ ही मैंने डाला है इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर एक टीस्पून के करीब। हल्का सा पानी डालेंगे, इसे ग्राइंड कर लेंगे और ये हमारा मसाला रेडी है। तो अब हमें ज़्यादा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये जो मसाला है पूरा कंप्लीट है। यहाँ पे 10 मिनट हो चुके हैं, जो हमारा डो है वो बहुत अच्छे से बॉयल हो गया, कुक हो गया और आप देख सकते हैं इसका जो साइज़ है वो भी बड़ा हो गया है। अब ये जो पानी बचा हुआ है ना, इसे आपको फेंकना नहीं है, इसे स्टोर करके रखिए, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। तो आप इन पीसेस को ठंडा कर लीजिए। मैं इसे गरम-गरम में ही आपको काट के दिखा रही हूँ अंदर से कैसा है। ये देखिए, बिल्कुल लग रहा है ना कि फ़िश के पीसेस हैं, तो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं ये। और ये जो बीच में थोड़े होल बंद हो गए हैं, इसे हम खोल देंगे इस तरह से। और एक एक सेंटीमीटर के, ज़्यादा मोटे पीसेस नहीं रखने, पतले पतले पीसेस इस तरह से हमें काट लेने हैं। तो बिल्कुल आपको ऐसा ही लुक आएगा जैसे ये फ़िश करी। जो लोग फ़िश करी की तरह इसे नहीं बनाना चाहते हैं तो इसे कोई और शेप भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आप इसे रोल करके भी बना सकते हैं, आप इसको पैटीज़ की यानी टिक्की की शेप भी दे सकते हैं, कटलेट्स की तरह कोई भी शेप आप इसे दे सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पीसेस कट होके तैयार हैं। अब गैस पे कढ़ाई रखेंगे, इसके अंदर चार से पाँच चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। सरसों का तेल हो तो ज़्यादा बेटर है, उससे सब्ज़ी अच्छी बनती है। अच्छे से तेल को गर्म कर लेंगे। उसके बाद इन पीसेस को हमें दो से तीन मिनट के लिए फ्राई करना है, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे मैंने सारे पीसेस एक ही बार में डाल दिए क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं थे, और इन्हें मैं हाई फ्लेम पे ही दो मिनट के लिए फ्राई करूँगी, दो से तीन मिनट के लिए, इससे ज़्यादा नहीं करना है। तो जब ये एक साइड से पक जाए, हल्के हाथ से इन्हें पलट देंगे हम, और पलटने के बाद दूसरी साइड से भी हल्का सा।
तो यहाँ पे मैंने सारे पीसेस पलट दिए हैं और एक मिनट के लिए मैं दूसरी साइड से भी पका लेती हूँ। तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता इस सब्ज़ी को बनाने में। तो यहाँ पे हमारे पीसेस दोनों साइड से फ्राई हो गए हैं काफ़ी अच्छे से। अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ और निकाल के इसी तेल में हम सब्ज़ी को रेडी करेंगे। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छा, जैसे हम फ़िश के पीसेस को फ्राई करते हैं बिल्कुल ऐसे ही मैंने फ्राई किया है और देखने में बिल्कुल वैसे ही लगते हैं और खाने में तो बहुत टेस्टी लगते हैं क्योंकि थोड़े से क्रिस्पी हो जाते हैं। तो अब जो बचा हुआ तेल है इसमें मैंने मेथी दाना डाला है हाफ टी स्पून। जैसे ही मेथी का कलर हल्का सा चेंज होगा, जो मसाला हमने पीस के रखा है वो मसाला हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। गैस को मीडियम कर देंगे ताकि मसाला जल्दी से जल। तो मसाले को हम इस तरह से हल्का सा भून लेंगे। मसाले को जितना अच्छे से भूनेंगे ना उतना सब्जी में टेस्ट अच्छा आता है। तो जो जार में लगा हुआ था ना उसमें भी पानी डाल के मैंने सारा मसाला निकाल लिया है। अब इस मसाले की हमें अच्छे से भुनाई करनी है, कोई मसाले वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी हमने सब कुछ ऐड कर दिया था मसाले के अंदर। बस इस तरह से इसे भूनते जाएंगे, भूनते जाएंगे जब तक कि ऊपर से तेल ना नज़र आने लगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से तेल ऊपर आ गया है और ये पहचान है कि मसाला हमारा पक चुका है। तो अब इसके अंदर मैं जो पानी हमने स्टोर करके रखा था वो पानी मैं इसमें ऐड कर दूंगी और थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड करना है क्योंकि जो बेसन होता है बहुत ज़्यादा पानी को अब्जॉर्ब करता है। तो सब्जी हम थोड़ी देर रख देते हैं तो सारा सारी जो ग्रेवी है वो काफ़ी थिक हो जाती है। तो इसलिए जितना पानी था वो सब मैंने इसमें डाल दिया है। इसे पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे और बॉईल जैसे ही आएगा उसके बाद हम ये सारे पीसेस इसके अंदर ऐड कर देंगे। दस मिनट मैं इसे और पकाऊंगी। दस मिनट में ये काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं। आप चेक कर लीजिएगा, ग्रेवी भी काफ़ी थिक हो चुकी है। तो हल्की सी यहाँ पे कसर लग रही थी तो मैंने इसे पाँच मिनट के लिए और रखा था। ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। तो अगर आप चाहें तो इसे पाँच मिनट और रख सकते हैं। मैंने इसे पाँच मिनट और रखा था। और ये देखिए ग्रेवी के ऊपर ऑयल भी नज़र आने लगा है, काफ़ी अच्छे से थिक भी हो गई है। अब इसके अंदर मैंने लास्ट में अमचूर पाउडर डाला है थोड़ी सी खटास के लिए, तो जिससे इस ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अमचूर पाउडर नहीं डालना चाहते तो दही को फेंट के भी आप इसमें डाल सकते हैं। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार सब्जी रेडी हो गई है। तो देखने में कोई भी ये यकीन नहीं मानेगा कि ये besan ki sabji है। देखने में बहुत ही लाजवाब लगती है, खाने में उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी है। तो आप देख सकते हैं कहीं से कहीं तक आप नहीं बता सकते कि फ़िश करी नहीं है। तो कलर भी बहुत ही अच्छा है सब्जी का, टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा लाजवाब है। टमाटर का प्याज का यूज़ नहीं हुआ है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर ट्राई करते हैं तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ।